देवउठनी एकादशी पर करें ये उपाय, दूर होगी विवाह में आने वाली बाधाएँ। कार्तिक माह की शुक्ल पक्ष के एकादशी को देव उठनी एकादशी के नाम से जानते हैं। इस दिन भगवान विष्णु योग निद्रा में जागृत अवस्था में आते हैं। तो आइए मैं बताती हूँ कब है देव उठनी एकादशी और इसकी पूजा विधि क्या है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं अपने बारे में बता देती हूँ। नमस्कार दोस्तों, मैं बीना गौतम। कैसे हैं आप सभी? मैं एस्ट्रोलॉजर, वास्तु कंसल्टेंट और रेकी मास्टर। आप सभी का मेरे चैनल changeyourfortune में स्वागत है। अगर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर आपको मिलती रहे। तो चलिए चलते हैं उन उपाय की तरफ जिनसे विवाह में आई बाधाएँ दूर हो सकती हैं। कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी को देवउठनी एकादशी कहा जाता है। इस दिन तुलसी शालिग्राम का विवाह होता है और मांगलिक कार्यों की शुरुआत होती है। देवउठनी एकादशी यानी देवोत्थान एकादशी इस साल 4 नवंबर को रहेगी। कार्तिक माह की शुक्ल पक्ष की यह एकादशी तिथि 3 नवंबर 2022 की शाम सात बजकर तीस मिनट पर शुरू होगी। एकादशी तिथि का समापन 4 नवंबर की शाम छः बजकर आठ मिनट पर होगा। उदय तिथि के अनुसार एकादशी का व्रत 4 नवंबर को रखा जाएगा। इस दिन कुछ खास उपाय करने से विवाह में आने वाली सभी समस्याएँ, बाधाएँ दूर हो सकती हैं। तो आइए मैं बताती हूँ ये उपाय कौन से हैं जो विवाह का संबंधी बाधाएँ दूर कर सकते हैं। यदि आप अपना मनपसंद जीवन साथी पाना चाहते हैं तो इस दिन तो इस दिन ओम नमो भगवते नारायणाय मंत्र का जाप करते हुए तुलसी के पौधे में केसर मिश्रित ठंडा दूध अर्पित करें। साथ ही भगवान शालिग्राम को भी केसर मिश्रित दूध का भोग लगाएँ। देव उठनी एकादशी से होती है मांगलिक कार्यों की शुरुआत। तो आइए मुहूर्त में बताती हूँ। यदि आपके जीवन में किसी भी प्रकार का संकट ना आए, आपका जीवन बिना किसी रुकावट के चलता रहे, इसके लिए प्रबोधिनी एकादशी के दिन तुलसी के पौधे के नीचे घी का एक दीपक जलाएँ। संभव हो तो गाय के घी का दीपक जलाएँ और तुलसी के पौधे को प्रणाम करते हुए अपने अच्छे जीवन के लिए प्रार्थना करें। यदि आप अपने दाम्पत्य संबंधी को सुखमय और मधुर बनाना चाहते हैं तो इस दिन तुलसी के पौधे में श्रृंगार का सामान चढ़ाकर उसकी पूजा करें और पूजा के बाद सभी सामग्री किसी सुहागिन महिला को भेंट कर देनी चाहिए। यदि आपकी बेटी के विवाह में किसी प्रकार की अड़चन आ रही है तो इन अड़चनों से छुटकारा पाने के लिए इस दिन आपको 5 तुलसी पत्ते लेकर उस पर हल्दी का टीका लगाकर श्री हरि शालिग्राम को अर्पित करें।
यदि आप अपनी संतान का दाम्पत्य जीवन को अच्छा बनाना चाहते हैं तो आज आपको शालिग्राम और तुलसी जी की विधि पूर्वक पूजा करनी चाहिए और भगवान को इलायची का जोड़ा अर्पित करें। पूजा के बाद इस इलायची के जोड़े को अपनी संतान को पानी के साथ गटकने के लिए बोलें, यानी कि खाने के लिए बोलें। इसको चबाना नहीं है, खाली मुंह में रख के और ऊपर से पानी पी लेना है। यदि आप अपनी आर्थिक सुख समृद्धि में बढ़ोतरी करना चाहते हैं तो इस दिन तुलसी का भोग के रूप में बताशे अर्पित करें और पौधे के पास घी का एक दीपक जलाएं। इस दिन भगवान शालिग्राम की धूप, दीप, पुष्प आदि से पूजा करें और पूजा के समय कुछ सिक्के और कौड़ियाँ रखें। जब पूजा समाप्त हो जाए तो इन सिक्कों और कौड़ियों को संभाल कर अपनी तिजोरी में या अपने पास सुरक्षित रख लें। यदि आप अपनी नौकरी में अच्छी आमदनी पाना चाहते हैं तो आज भगवान श्री विष्णु या शालिग्राम जी का हल्दी का टीका लगाएं और तुलसी दल से उनकी पूजा करें। पूजा के बाद हाथ जोड़कर भगवान से अच्छी आमदनी के लिए प्रार्थना करें। यदि आप अपने जीवन में सुख में और सौभाग्य को बनाए रखना चाहते हैं तो आज तुलसी के पौधे पर लाल चुन्नी चढ़ाएं और श्री भगवान विष्णु शालिग्राम को एकादशी नारियल अर्पित करें। एकाक्षी नारियल को भगवान विष्णु को आपने अर्पित करना है। यदि आप अपने जीवन में भरपूर ऊर्जा बनाए रखना चाहते हैं तो इस दिन आप तुलसी के पौधे की जड़ के पास एक पीले रंग का कपड़ा रखें और तुलसी जी को मिश्री का भोग लगाएं। भोग लगाने के बाद बचे हुए प्रसाद को परिवार के सभी लोगों को बांट दें। वहाँ रखे पीले रंग के कपड़े को अगले दिन ब्राह्मण को दान कर दें। दोस्तों, ये उपाय बहुत ही कारगर हैं, इनको आप कीजिए और करके आप बहुत सारी समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। ये वीडियो यहीं तक थी। मुझे उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर आपको मिलती रहे। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.